Hello everyone, welcome you to GK Tricks. इस वीडियो में हम रीट एग्जाम्स के लिए RBSE 10th class की ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर 5th से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इसके बाद में केवल एक चैप्टर और बच रहा है, उसके बाद में हमारे 10th class की ज्योग्राफी भी कंप्लीट हो जाएगी। और देखिए, एक चैप्टर काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट भी है। लास्ट बार रीट एग्जाम 2018 में इस चैप्टर से दो प्रश्न बने थे। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और एक बात का आप जरूर ध्यान रखिएगा कि अपनी स्टडी को लेकर अब बिल्कुल भी आप ढील मत बरतिएगा। समय काफ़ी अधिक कम है, इसको ध्यान में रखकर अपनी स्टडी करें। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व में जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा बड़ा देश है अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, भारत। देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, भारत विश्व में जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा बड़ा देश है। तो प्रथम सबसे बड़ा देश कौन सा है जनसंख्या की दृष्टि से? चीन। तीसरे नंबर पर कौन है? तीसरे नंबर पर है अमेरिका, चौथे नंबर पर है इंडोनेशिया और पांचवें नंबर पर है ब्राज़ील। तो ये भी आपको साथ में ध्यान रखना है। विश्व की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है? तो देखिए भारत में निवास करती है 17.3% जनसंख्या। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए बुक में ये डाटा दे रखा है, लेकिन जो एक्चुअल डाटा है वो भी आपको साथ में ध्यान रखना है, 17.5%। भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भारत में सर्वाधिक है। दूसरे नंबर पर कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र। तीसरे नंबर पर है बिहार और चौथे नंबर पर है पश्चिम बंगाल। भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो देखिए ये राज्य है सिक्किम, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का भारत में स्थान है। देखिए यहाँ पर 2011 की जनगणना के अनुसार नहीं पूछ रहे हैं, तो वर्तमान की दृष्टि से आपको बताना है कि राजस्थान का कौन सा स्थान है जनसंख्या की दृष्टि से भारत में। तो देखिए ये स्थान है सातवां, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत भाग राजस्थान में निवास करता है? तो देखिए राजस्थान में निवास करता है भारत की कुल जनसंख्या का लगभग 5.67%। तो ये आप ध्यान रखिएगा। सन 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का जनसंख्या की दृष्टि से भारत में स्थान कौन सा है? तो यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। तो देखिए राजस्थान का स्थान है जनसंख्या की दृष्टि से भारत में आठवां। देखिए 2014 में जब तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ तब राजस्थान की जो रैंक है वो 8 से 7 हो गई थी। तो ये आपको ध्यान रखना है। वर्तमान में भा-, जो भारत में राजस्थान की रैंक है जनसंख्या की दृष्टि से वो है 7वीं, लेकिन 2011 की जनगणना में जो राजस्थान की रैंक थी वो थी 8वीं। तो ये आपको ध्यान में रखना है।
राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वाले और सबसे कम जनसंख्या वाले जिले हैं। तो देखिए राजस्थान का जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है वो है जयपुर, सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है जैसलमेर। 2011 में राजस्थान की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही थी? तो देखिए कितनी रही थी, ये रही थी 21.44%। देखिए बुक में ये डाटा दे रखा है, लेकिन एक्चुअल डाटा ये है, ये आपको ध्यान रखना है 21.3%। 2011 में भारत की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही थी? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड 17.64%। कभी कभार एग्जाम में ये भी डाटा आता है, तो दोनों आप ध्यान रखिएगा, जो भी ऑप्शन में हो आपको क्लिक करके आना है। 17.70%। राजस्थान का सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर व सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो देखिए राजस्थान का जो सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला है वो है बाड़मेर और सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला है गंगानगर। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। जनसंख्या में होने वाली वृद्धि या परिवर्तन के कितने प्रमुख घटक होते हैं? तो इसके तीन प्रमुख घटक होते हैं। कौन कौन से? जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास। राजस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो राजस्थान का जनसंख्या घनत्व है 201 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ये डाटा बुक में दे रखा है और एक्चुअल डाटा क्या है? 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। एग्जाम में दोनों पूछे हुए हैं, ये भी आया हुआ है और ये भी आया हुआ है। तो आपको जो भी ऑप्शन में मिले वो आपको क्लिक करना है, लेकिन दोनों एक साथ ऑप्शन में कभी भी नहीं आएंगे, तो ये आप ध्यान रखिएगा। भारत में सर्वाधिक और सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाले राज्य हैं। तो देखिए सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है बिहार और सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है अरुणाचल प्रदेश। 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है? देखिए ये है 165 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला है जयपुर। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। कितनी आयु के व्यक्ति को साक्षर माना जाएगा जो किसी भाषा को समझकर लिख पढ़ सकता है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड 7 वर्ष। भारत की साक्षरता दर है तो कितनी है? इसका करेक्ट आंसर होगा 74.04%। ये आप ध्यान रखिएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल साक्षरता दर कितनी है? तो देखिए ये है 66.6%। यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। ये डाटा कहाँ पर दे रखा है? बुक में, और एक्चुअल डाटा क्या है? 66.10%। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा।
2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की पुरुष साक्षरता दर कितनी रही थी? तो देखिए राजस्थान की पुरुष साक्षरता दर रही थी ऑप्शन नंबर सेकंड अस्सी पॉइंट पाँच एक प्रतिशत। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट होगा। ये डाटा बुक में दे रखा है, एक्चुअल डाटा ये आप ध्यान रखिएगा उनासी पॉइंट दो प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह में राजस्थान की महिला साक्षरता दर कितनी रही थी? तो देखिए राजस्थान की महिला साक्षरता दर रही थी 2011 की जन जनगणना में ऑप्शन नंबर फोर्थ बावन पॉइंट छः प्रतिशत। एक्चुअल डाटा भी आप ध्यान रखिएगा बावन पॉइंट एक प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह में भारत की पुरुष साक्षरता दर कितनी रही थी? देखिए ये प्रश्न आया था रीट एग्जाम 2018 में, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड बयासी पॉइंट एक चार प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह में भारत की महिला साक्षरता दर कितनी रही थी? देखिए ये रही थी पैंसठ पॉइंट चार छः प्रतिशत। ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। राजस्थान की महिला साक्षरता दर कितनी रही थी? बावन पॉइंट एक प्रतिशत। दोनों आप ध्यान रखिएगा। भारत का सर्वाधिक साक्षर व सबसे कम साक्षर राज्य कौन सा है? देखिए सबसे साक्षर राज्य है केरल, सबसे कम है बिहार। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट होगा। राजस्थान के सर्वाधिक साक्षर व सबसे कम साक्षर जिले कौन से हैं? देखिए सर्वाधिक साक्षर जिला है ऑप्शन नंबर थर्ड कोटा, सबसे कम है जालोर। भारत का लिंगानुपात कितना है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट 940 महिलाएं प्रति 1000 पुरुषों पर। देखिए ये डाटा बुक में दे रखा है, लेकिन आपको एक्चुअल डाटा ध्यान रखना है। जो भारत का लिंगानुपात है वो कितना है? नौ सौ तैंतालीस महिलाएं प्रति 1000 पुरुषों पर। भारत का सबसे अधिक और सबसे कम लिंगानुपात वाले राज्य कौन से हैं? देखिए सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य है केरल और सबसे कम है हरियाणा में। राजस्थान का लिंगानुपात कितना है? देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड 926। ये डाटा बुक में दे रखा है, शायद ये गलत ही है पूरा, आपको ये ध्यान रखना है 928। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर यहाँ पर सेकंड सही होगा। देखिए ये दोनों डाटा मैं क्यों ले रहा हूँ, कुछ स्टूडेंट बाद में कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं कि सर आप गलत क्यों बता रहे हैं, बुक में तो ये दे रखा है और आप ये बता रहे हैं, तो इसीलिए मैंने ये दोनों डाटा आपके सामने रखे हैं। राजस्थान का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? राजसमंद, डूंगरपुर, धौलपुर या फिर जयपुर? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड डूंगरपुर।
भारत में लगभग कितने प्रतिशत जनसंख्या गांव में रहती है? देखिए ये रहती है सत्तर प्रतिशत जनसंख्या। तो तीस प्रतिशत जनसंख्या कहाँ पर रहती है? शहरी क्षेत्रों में। राजस्थान में लगभग कितने प्रतिशत जनसंख्या गांव में निवास करती है? देखिए राजस्थान में निवास करती है जनसंख्या गांव में पंचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। तो शहरी क्षेत्रों में कितनी करती है निवास? चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत। भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? तो यह प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ बावन में। राजस्थान का सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो ये जिला है धौलपुर। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। राजस्थान का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है जैसलमेर। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो इस चैप्टर के सारे प्रश्न हमने देखे हैं। और देखिए लास्ट चैप्टर में हमने देखा था कि जो बोकारो लौह इस्पात संयंत्र है, बुक में दे रखा ये चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान इसका, इसकी स्थापना हुई थी। देखिए ये गलत है, बुक में ये फैक्ट गलत दे रखा है, आप ध्यान रखिएगा। जो बोकारो लौह इस्पात संयंत्र है इसकी स्थापना हुई थी तीसरे पंचवर्षीय योजना के दौरान, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।